Hello friend, operating system के कोर्स के प्लेलिस्ट में आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं deadlock डिटेक्शन। पिछली वीडियोस में हमने डिस्कस कर लिया है कि deadlock क्या होता है, deadlock को होने के क्या-क्या कंडीशंस हैं और deadlock को अगर हमें सिस्टम से बचाना है तो हम क्या-क्या कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि deadlock को डिटेक्ट, यानी अगर सिस्टम में deadlock है तो कैसे पता करेंगे कि सिस्टम में हमारे deadlock है। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को जल्दी से कर लीजिएगा सब्सक्राइब और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। सो जल्दी से चलते हैं अपनी वीडियो में कि deadlock डिटेक्शन क्या है। सो, अगर मैं आपसे वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप इस नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। सो, अगर बात करें deadlock डिटेक्शन के बारे में तो deadlock detection is a process of the actually determining that the deadlock exist and identifying the process and resource involve in the deadlock. तो क्या करना है कि deadlock को डिटेक्ट करना है तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो भी प्रोसेस और, अ, उसमें रिसोर्स हैं जो कि, अ, उसमें एग्जिस्ट करते हैं, deadlock में एग्जिस्ट करते हैं, उनको हमें आइडेंटिफाई करना है, अ, deadlock के अंदर। तो सबसे पहले इनको आइडेंटिफाई करने के लिए हमें क्या करना है कि हमारे पास एक एल्गोरिथम है जिसको हम deadlock डिटेक्शन एल्गोरिथम के नाम से भी जानते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछा जाता है कि deadlock डिटेक्शन एल्गोरिथम क्या होती है। सो, तो सबसे पहले हम एल्गोरिथम देखेंगे, उसके बाद एग्जाम्पल देखेंगे, तो चीजें हमें ज्यादा समझ में आएंगी। हो सकता है आपको एल्गोरिथम न समझ में आए तो हम देखेंगे इसका एग्जाम्पल, तब आपको चीजें अच्छी तरह से क्लियर हो जाएंगी। तो एल्गोरिथम में अगर हम बात करें तो स्टेप वन, तो सबसे पहले क्या है कि let work and finish be vector of the, uh, length m and n, uh, respectively initial work is equal to available for 1 2 3 4 5, ठीक है, जो भी है। तो कह रहा है कि जो भी वर्क है वो क्या होगा, फिनिश। ये दोनों क्या है, एक दो वेक्टर, वेक्टर ऑफ लेंथ है जो यम और एन, यानी एक तरह की मैट्रिक्स इसमें बनेगी। मैट्रिक्स आपने पढ़ा होगा, मैट्रिक्स यम इंटू एन की बनेगी जो क्या करेगी, इनिशियल। अब यहाँ पे कह रहा है कि जो भी वर्क होगा वो क्या होगा, अवेलेबल के इक्वल होगा। अब कह रहा है आगे कि जो भी रिक्वेस्ट आई है जीरो होगा, अगर जीरो होता है तब क्या हो जाएगा, वर्क जो हमारा फिनिश हो जाएगा तो ट्रू होगा, अदरवाइज अगर फिनिश नहीं होता है तो वर्क क्या हो जाएगा, हमारा जो भी वर्क है, अ, रिक्वेस्ट जब वो करेगा तो वर्क हमारा क्या फिनिश की जगह फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। अगर ट्रू नहीं होगा तो फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। आगे दूसरा स्टेप में क्या कह रहा है कि find the index and such, uh, find the index I such that both finish I is equal to false हो जाएगा। उसके बाद क्या कह रहा है कि request I is greater than क्या हो गया, वर्क हो गया। If no such I exist go to step 4, अगर I exist नहीं करता है तो हम स्टेप 4 पे चले जाएंगे। तो सबसे पहले स्टेप 3 देख लेते हैं, वर्क क्या है, वर्क प्लस एलोकेशन है, फिर फिनिश हो जाएगा, I is equal to true, go to step 2 पे चले जाएंगे यहाँ से। फिर, अ, स्टेप 4 क्या है कि if finish false for, uh, for some I is equal to फिर 0 is greater than equal to I n is the system in the dead, a system is dead safe, safe more ever. In if finish I is equal to false the process P1 is the deadlock. हमको कुछ नहीं समझ में आया, ठीक है, आपको भी नहीं आया होगा। तो देखते हैं Examples. Examples से देखिए अभी सारी एल्गोरिथम हमें क्लियर हो जाने वाली है। तो एल्गोरिथम में हमें क्या देखा है, दिया है कि कुछ प्रोसेस हमें दे रखे हैं P1 से P0 से लेके P4 तक। अब उसमें कुछ एलोकेशन दे रखे हैं, ए के लिए एलोकेशन, बी के लिए, सी के लिए एलोकेशन दे रखा है कि जो कि P, P0 के लिए एलोकेट है 0 1 0 2 0 0 3 0 3, फिर 2 1 1 और 0 0 1। अब इसमें रिक्वेस्ट क्या है, रिक्वेस्ट कुछ इस तरह से दे रखा है, अवेलेबल क्या है, अवेलेबल हमारा देखो रिसोर्स होता है, रिसोर्स अवेलेबल है। यहाँ पे हमारे पास प्रोसेस है, प्रोसेस को एलोकेशन के नीड कितना, कितना एलोकेट है, पहले से ऑलरेडी सिस्टम में कोई प्रोसेस है उसको एलोकेट कितना है, 0 1 0 एलोकेट है। प्रोसेस की रिक्वेस्ट क्या है, प्रोसेस रिक्वेस्ट कितना कर रहा है, 0 0, मतलब उसका जो भी एग्जीक्यूशन है, एग्जीक्यूशन को पूरा करने के लिए जो भी प्रोसेस है वो रिक्वेस्ट कितना कर रहा है, 0 0 0 की। अब सिस्टम में अवेलेबल कितना रिसोर्स है, 0 0, मतलब कोई रिसोर्स अवेलेबल नहीं है। तो क्या ये एलोकेशन हो पाएगा, मतलब इस प्रोसेस पी जीरो एलो एग्जीक्यूट हो पाएगा? तो इस चीज को सॉल्व करेंगे हम अपने एल्गोरिथम के हेल्प से। सबसे पहले हम देखेंगे फॉर पी जीरो के लिए। पी जीरो के लिए जो भी रिक्वेस्ट कितनी थी हमारी, रिक्वेस्ट यहाँ पे क्या थी, 0 0 0। तो हमने P zero is equal to request क्या लिख लिया, 0, एंड अवेलेबल कितना है हमारे पास, अवेलेबल भी 0 है, सिस्टम में कोई भी अवेलेबल है ही नहीं, कोई भी रिसोर्स अवेलेबल नहीं है, तो हम यहाँ पे 0 0 लिख लेंगे। अब हमने मान लिया अगर रिक्वेस्ट से अवेलेबल बराबर है या ग्रेटर देन है तो ट्रू हो जाएगा। हमने जैसे अभी यहाँ पढ़ा था, यहाँ पे हमने पढ़ा था कि रिक्वेस्ट एंड वर्क, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाता है कि अगर रिक्वेस्ट से वर्क बड़ा है तो हम क्या करेंगे, if no is the I exist go to step 4, हम स्टेप 4 पे जाएँगे और finish I is equal to false करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हम आएँगे और यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिक्वेस्ट ट्रू हो गया। तो हम यहाँ पे एक फॉर्मूला हमारे पास है, available is equal to available plus allocation. तो अवेलेबल हमारे सिस्टम में कितना है, 0 0 0, और एलोकेशन पी जीरो के लिए सारी चीजें देखना, एलोकेशन कितना है, 0 1 0 है, ठीक है। तो एलोकेशन दोनों को ऐड करेंगे तो अब टोटल अवेलेबल हमारे पास कितना बन गया, 0 1 0। P zero is in safe stage. अगर सेफ स्टेज में होगा तो हम कह सकते हैं कि हमारा क्या है कि वहां पे deadlock नहीं होगा। अगर अनसेफ स्टेज में होगा तो वहां पे क्या होगा, deadlock हो सकता है। तो ये क्या हो गया कि यहाँ पे हमारा P0 is a safe stage, क्योंकि अवेलेबल ये पूरी तरह से एग्जीक्यूट हो गया। अब हमारे पास अवेलेबल कितना है, 0 1 0 है। जैसे आप प्रोसेस P1 के लिए देखेंगे, प्रोसेस P1 request कितना कर रहा है, प्रोसेस P1 request कर रहा है इतना और इसको एलोकेट है इतना, और रिसोर्स कितना हमारे पास देखिए। अब यहाँ पे क्या होगा कि जैसे प्रोसेस P1 को देखेंगे, रिक्वेस्ट इतना किया है, अवेलेबल कितना है, अवेलेबल अब हमारे पास सिस्टम में अवेलेबल, क्योंकि जितना भी रिसोर्स क्या करता है कंज्यूम करता है, जैसे प्रोसेस को एग्जीक्यूट होने से पहले जितना भी रिसोर्स लेगा, जैसे प्रोसेस एग्जीक्यूट हो जाता है सारे रिसोर्स को क्या कर देता है, वो फ्री कर देता है, ठीक है, फ्री कर देगा, मतलब जब उसका काम हो गया तो रिसोर्स को रख के क्या ही करेगा, तो प्रोसेस को फ्री कर देता है। तो यहाँ पे अब क्या हो गया, अवेलेबल हमारे पास 0 1 0 हो गया। अवेलेबल हमें यहाँ से देखना है 0 1 0। अब क्या हो गया कि हमारी जो रिक्वेस्ट है वो अवेलेबल से बड़ी है, तो कंडीशंस क्या हो गई, फॉल्स हो गई। तो P1 क्या करेगा, मस्ट वेट, यानी P1 को अब वेट करना होगा जब तक अब जब भाई सिस्टम में रिसोर्स ही नहीं है तो हम आपको कहाँ से देंगे कि आप पूरी तरह से एग्जीक्यूट हो। जब सिस्टम में आ, क्या है कि आ, हमारे पास अवेलेबल नहीं है, कोई उतना रिसोर्स अवेलेबल नहीं है, तो प्रोसेस आपकी रिक्वेस्ट, मतलब आपको अगर 4 रोटी चाहिए, हमारे पास 2 ही है, तो मैं आपको कैसे दूंगा, आप वेट करेंगे, उसके बाद जब होगी तो मैं आपको दूंगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे P1 must wait करेगा। आप P2 के लिए देखेंगे, फॉर P2, P2 की रिक्वेस्ट कितनी है, 0 0 0, देख लेते हैं P2 की रिक्वेस्ट कितनी है, हाँ 0 0 0 है, ठीक है। P2 की रिक्वेस्ट 0 है, अवेलेबल कितना है, ठीक है, अवेलेबल प्रीवियस अवेलेबल हम देखेंगे 0 1 0 है। एंड अब क्या हो गया कि रिक्वेस्ट क्या है, कम है, अवेलेबल हमारा ज़्यादा है, तो कंडीशन क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। जब कंडीशन ट्रू होगी तो फॉर्मूला हम लगा देंगे available is equal to available, available plus allocation. तो अवेलेबल क्या हो गया हमारे पास, इतना हो गया एलोकेशन। अब P2 के, P2 के लिए एलोकेशन कितना है, 303 का है, तो 303 को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे 101 से। यहाँ पे जब ऐड हमने किया तो हमारे पास क्या आ गया, जो भी अवेलेबल कितना हो गया, अब सिस्टम में अवेलेबल कितना हो गया 313। अब ये इतने को फ्री कर देगा तो अवेलेबल हमारे पास अब सिस्टम में कितना बचा, 313। तो अब यहाँ पे P two, P two is a, in safe stage, मतलब अगर प्रोसेस क्या हुआ एग्जीक्यूट हो जाए तो सेफ स्टेज में जाएगा, अगर वेटिंग करेगा नहीं अवेलेबल हो पाता है, अगर मतलब रिसोर्स उतना नहीं हो पाता है कि प्रोसेस एग्जीक्यूट हो पाए तो क्या हो जाएगा, अनसेफ स्टेज में जाएगा, यानी deadlock की कंडीशन में जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, P two is a safe stage हो गया। आगे अगर बात करें अब फॉर पी थ्री के, पी थ्री का रिक्वेस्ट कितना है 100, अवेलेबल कितना है 313 है। फिर रिक्वेस्ट क्या हो गया, अवेलेबल से छोटा हो गया, यानी अवेलेबल बड़ा हो गया तो कंडीशन ट्रू हो जाएगी। अवेलेबल इज इक्वल टू हम दोनों को ऐड कर देंगे, हमारे पास नया, अ, रिसोर्स क्या हो जाएगा, जो भी एलोकेशन, अ, अवेलेबल रिसोर्स है उतना 5 टू 4 आ जाएगी। अब P three is a safe stage, क्योंकि इसको वेट नहीं करना पड़ा, इसके लिए पूरी तरह से एग्जीक्यूशन हो गया। पी फोर के लिए देखेंगे रिक्वेस्ट इतना है इसकी, अवेलेबल इतना है, तो अब रिक्वेस्ट क्या हो गया कि छोटा हो गया अवेलेबल से, तो कंडीशन ट्रू हो जाएगी। कंडीशन ट्रू होगी तो हम सिमिलरली क्या करेंगे, अ, जैसे प्रीवियस कंडीशन में हमने किया उसी तरह क्या करेंगे, available is equal to available plus allocation कर देंगे, उसके बाद दोनों को ऐड करेंगे। अब हमारे पास कितना फाइव टू सिक्स सिस्टम में बचा है अवेलेबल रिसोर्स। तो process P four is a safe stage. अब देखिए सारे एलोकेट एग्जीक्यूट हो गए, हमारे पास कितने प्रोसेस थे, प्रोसेस हमारे पास देखेंगे हम यहाँ से, ठीक, कि हमारे पास प्रोसेस कितने थे, चार प्रोसेस थे, ठीक है, चार प्रोसेस थे, चारों अब पूरी तरह से एग्जीक्यूट हो गए। P three, P, P four, P three, P two हो गया, पी जीरो हो गया, लेकिन पी वन क्या कर रहा है अभी वेटिंग कंडीशन में। तो अब हम क्या करेंगे, पी वन को फिर से चेक करेंगे, क्या अब रिसोर्स हमारे पास अवेलेबल हुआ कि हम पी वन को एग्जीक्यूट कर सकें। तो हम यहाँ पे चेक करेंगे प्रोसेस फॉर पी वन के लिए। तो रिक्वेस्ट कितना है, टू जीरो टू के अवेलेबल। अब अवेलेबल हमारे पास सिस्टम में कितना है, फाइव टू सिक्स है, तो हम फाइव टू सिक्स को ले लेंगे। अब request is equal to available greater हो गया, तो यहाँ पे यहाँ पे ट्रू कर देंगे, available is equal to available plus allocation हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमारे पास न्यू अवेलेबल आ जाएगा। तो process P one is a safe stage. तो हम कह सकते हैं कि since finish is a vector of all the true is means there is no deadlock in the in this example. तो इस एग्जाम्पल में deadlock नहीं है क्योंकि सारे प्रोसेस आसानी से पूरी तरह से एग्जीक्यूट हो गए, क्योंकि रिसोर्स उनको जो भी मतलब अब इनको जितनी भी नीड थी, रिक्वेस्ट को इतनी नीड थी प्रोसेस को पूरी तरह से एग्जीक्यूट होने के लिए, तो जो भी सिस्टम में रिसोर्स था वो पूरी तरह से पूरा हो गया, सारे प्रोसेस वन बाय वन करके एग्जीक्यूट हो गए। तो हम कह सकते हैं कि इस एग्जाम्पल में या इस एग्जाम्पल के थ्रू इस सिस्टम में कोई भी deadlock अकर नहीं हो रहा है। तो आई होप कि जब deadlock अकर नहीं होगा तब हमारा क्या होगा कि जो भी सिस्टम होगा वो क्या होगा, अनसेफ सेफ जोन में होगा। सेफ जोन में होने का मतलब सेफ स्टेज में होगा, सेफ स्टेज में होने का मतलब है कि deadlock अकर नहीं कर रहा है। अगर अनसेफ में होता तो deadlock अकर होता। तो हमने डिटेक्ट कर लिया। डिटेक्ट कैसे किया, इस एल्गोरिथम के हेल्प से किया। सो, तो अब आपको एल्गोरिथम सिंपल सी समझ में आ गई होगी कि किस तरह से एल्गोरिथम वर्क करती है। तो deadlock डिटेक्शन में deadlock किस तरह से डिटेक्ट करते हैं, तो आई होप कि आपको समझ में आई। आगे के वीडियो में हम एक एग्जाम्पल देखेंगे जिसमें deadlock अकर होगा उस कंडीशन को फॉलो करके। इस एग्जाम्पल में तो deadlock नहीं पाए, अगले एग्जाम्पल में हम देखेंगे तो deadlock आपको मिलेगा। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching the video. Thank you, bye bye guys.